हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के आप सभी लोगों के लिए बड़ी अच्छी अपडेट आ चुकी है। आपको मैंने बताया भी था कि फरवरी मिड से आप लोगों की जो स्कॉलरशिप है वो आनी शुरू भी हो जाएगी और जिन लोगों ने करेक्शन करवाया है उनका जो स्टेटस है वो वेरीफाई 26 फरवरी तक हो जाएगी और आपका जो स्कॉलरशिप है वो 26 फरवरी के बाद से आना शुरू हो जाएगी। फिलहाल के लिए जिन लोगों का वेरीफाई है, रिकमेंडेड है, उन लोगों की स्कॉलरशिप धनाधन आना शुरू हो चुकी है। जबरदस्त तरीके से स्कॉलरशिप आ रही है। हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपकी स्कॉलरशिप आने के चांसेस थोड़े ज्यादा हो जाएंगे। उसका सबसे बड़ा रीजन ये है क्योंकि आपको यहां पर बिल्कुल सटीक अपडेट आपको मिल जाएगी, फिर आप उस हिसाब से आप अपना काम कर सकेंगे। तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को आप दबा दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता दूं, ये कल जो मैंने वीडियो बनाई थी तो उसके नीचे बहुत सारे छात्रों ने जो है कमेंट किया और उन्होंने कहा सर मेरी जो स्कॉलरशिप है वो आ चुकी है। जैसे यहां पर सुभाष चंद्र भारती जी हैं, इन्होंने बताया है कि I am doing my BA first year and first semester today, I got my scholarship बत्तीस सौ only but it's even less than my first year fees. इन्होंने ये कहा है कि मुझे बत्तीस सौ रुपए स्कॉलरशिप मिली है, लेकिन पहले जितना फीस जमा किया उससे कम है। तो फिलहाल के लिए इतना ही मिलता है। आप पिछले दो तीन साल से ऐसा ही कि जितना फीस जमा करते हो उतना नहीं आती है। जैसे कि मैं बात करूं बीएड को ही उठा लूं तो इक्यावन हजार रुपए फीस उनकी जमा होती है, लेकिन उनकी स्कॉलरशिप मात्र तीस हजार के आसपास ही आती है। तो आप ये मान के चलिए कि इतनी स्कॉलरशिप है। हाँ, ये हो सकता है कि सेकंड इंस्टॉलमेंट अगर सही रहता तो हो सकता है कि मिल जाए। फिलहाल के लिए इन्होंने बताया कि स्कॉलरशिप इनकी आ चुकी है और कल इनकी स्कॉलरशिप आई है, तो आप लोग ये जान सकते हैं कि स्कॉलरशिप आना शुरू हो चुकी है। ऐसे ही और भी लोग हैं, जैसे यहां पर आ, कुमार भूपेंद्र जी हैं, इन्होंने भी लिखा है कि सर मेरी स्कॉलरशिप आ गई है एमए फर्स्ट ईयर या एमए फर्स्ट सेमेस्टर छियालीस सौ उनचास रुपए इनकी आ चुकी है। वहीं पर बीएड की भी स्कॉलरशिप आ चुकी है। बीएड वाले छात्र कहते हैं सर अभी बीएड की नहीं शुरू हुई, तो बीएड वालों की भी शुरू हो गई है। मंजीत कनौजिया जी लिखते हैं कि मेरा बीएड फर्स्ट ईयर का स्कॉलरशिप तेईस हजार एक सौ रुपए आए हैं, बाकी कब आएगा? तो फिलहाल के लिए बाकी के लिए तो अभी नहीं बता सकते, क्योंकि बाकी तो पहले सभी की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ जाएगी, उसके बाद में जो है यहाँ पर सेकंड इंस्टॉलमेंट आएगी। तो सेकंड इंस्टॉलमेंट के लिए मैं बाद में बताऊंगा, पहले फर्स्ट इंस्टॉलमेंट हो जाने दीजिए। उसके बाद यहां पर और भी यहां पर लोग हैं, जैसे कि कुलदीप भाई साहब बता रहे हैं कि बीएड फर्स्ट ईयर में आज मेरी इक्कीस हजार एक सौ रुपए आ गई है। तो इनका भी बीएड है, इनकी भी जो स्कॉलरशिप जो है आ चुकी है। और यहां पर कुलदीप जी भी वही वही बात लिख रहे हैं कि बावन हजार दो सौ सबमिट किया था तो इतनी कम क्यों आई। तो फिलहाल ये तो अभी थोड़ा थोड़ा दे रहे होंगे, हो सकता है बाद में दे। हालांकि सेकंड इंस्टॉलमेंट आने के चांसेस थोड़े कम होते हैं, बट फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ गई है तो थोड़ा इंतजार आप कर सकते हैं, हो सकता है कि आपका आ जाए। वहीं पर और भी आदित्य चौधरी जी भी कह रहे हैं कि मेरी जो है आज फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मिल गई है बीस हजार छह सौ रुपए। तो तकरीबन बीस हजार और इक्कीस हजार रुपए के आसपास जो है लोगों के यहाँ पर स्कॉलरशिप आ रही है। तो आप लोग भी अपना अकाउंट चेक करते रहें। अगर आपका वेरीफाई रिकमेंडेड है, अगर आपका स्टेटस वेरीफाई रिकमेंडेड है तो आप लोग अकाउंट चेक करें। और अगर आपने करेक्शन किया है और आपका अभी तक स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ तो आपको परेशान नहीं होना, उसके लिए आपको इंतजार करना होगा, वो आपका स्टेटस वेरीफाई हो जाएगा। अगर आपको स्टेटस देखना नहीं आ रहा है तो आप आगे जिस हिसाब से मैं बता रहा हूं उस हिसाब से आप स्टेटस अपना देख सकते हैं। कोई यूपी स्कॉलरशिप का स्टेटस देखना है तो आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे आना है और यहां पर टाइप करना है sarkari job find. यहां पर बता दूं, यहां पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। sarkari job find आप लोग जो है यहां पर जानते होंगे। यहां पर आपको ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग ऊपर की तरफ क्लिक करेंगे आपका कुछ इंटरफेस इस प्रकार का ओपन हो जाएगा।
यहां पर आपको सबसे पहले नीचे चले आना है और यहां पर चेक यूपी scholarship status दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका ये पूरा का पूरा इंटरफेस इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहां पर आप किसी में भी हैं, प्री मैट्रिक में है, पोस्ट मैट्रिक में है, हाई स्कूल, इंटर, 9 10, किसी का भी स्टेटस आपको देखना है। जैसे नौवीं दसवीं का आपको मान लो देखना है तो यहां पर आपको फ्रेश है तो फ्रेश और रिन्यूअल है तो रिन्यूअल, ग्यारह बारह का देखना है तो फ्रेश और रिन्यूअल, जो भी होगा आपका फ्रेश है तो फ्रेश पर क्लिक करो, रिन्यूअल है तो रिन्यूअल पर क्लिक करो। वैसे ही आपका अगर मान लीजिए कुछ भी देखना है, आपको यहां पर बता दूं, post matric other than intermediate, तो अगर आपका फ्रेश है, मान लीजिए मेरा फ्रेश है, मैंने फ्रेश पर क्लिक कर दिया, कुछ इस प्रकार का आपका इंटरफेस जो है ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भर देना होगा, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना होगा, आपका पासवर्ड होगा उसको डाल देना और कैप्चा डालकर आपको सबमिट। चलिए, तो आपने स्टेटस देख लिया, तो इसी हिसाब से आप स्टेटस देखिए और हाँ, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी आपके कॉलेज का ग्रुप है पहले तो आप वहां पर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे सभी लोगों को ये ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन लोगों को मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।